Hello students, very very good evening to all of you. बच्चों कैसे हैं आप लोग? चलो, सो we met again. कौन सा चैप्टर स्टडी कर रहे थे? Twelfth N C E R T ecology unit chapter number two ecosystem. Ecosystem में लास्ट क्लास में कहां पर देखा था? Ecosystem के एस्पेक्ट्स को डिस्कस कर रहे थे। एस्पेक्ट्स को डिस्कस करते हुए हम लोगों ने प्रोडक्टिविटी का एस्पेक्ट और डिकम्पोजिशन का एस्पेक्ट पढ़ लिया था। जो तीसरा एस्पेक्ट था वो है एनर्जी फ्लो वाला। कौन सा है बच्चों? एनर्जी फ्लो वाला। एनर्जी फ्लो का मतलब क्या होता है? The flow of energy from one organism to another organism. आप बोलोगे ये एनर्जी आती कहां से है? ऑब्वियसली फूड के प्रोडक्शन से ही आएगी। आपके नेचर में, आपके Ecosystem में जो बायोटिक कंपोनेंट्स हैं उसके अंदर जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं, प्रोड्यूसर्स होते हैं, they are the top most producers. क्योंकि ग्रीन प्लांट्स के अंदर ये खूबी होती है कि उनके पास green colour pigment chlorophyll present होता है, जिसके थ्रू वो फोटोसिंथेसिस नाम के प्रोसेस से अपना खाना खुद बनाते हैं। तो producers involve the autotrophic mode of nutrition, while all other consumers, चाहे वो हर्बीवोर्स की कैटेगरी में आए या वो कार्निवोर्स की कैटेगरी में आए या वो डीकम्पोजर्स की कैटेगरी में आए, they are all exhibit the heterotrophic mode of nutrition. अब ऐसा कहा जाता है कि अगर ग्रीन प्लांट्स को अपना खाना खुद बनाना है तो सिर्फ क्लोरोफिल के होने से कुछ नहीं होगा, और भी बहुत सारे फैक्टर्स की अवेलेबिलिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एंजाइम्स की ज़रूरी है, सनलाइट की ज़रूरी है, क्योंकि क्लोरोफिल पिगमेंट सनलाइट को ट्रैप करता है, उसके बाद ही सारी चीज़ें प्रोसीड होती है। आपने फोटोसिंथेसिस में देखा था ना इलेवेंथ क्लास में लाइट रिएक्शन डार्क रिएक्शन, वो light reaction dark reaction chloroplast cell organelle में चलती है। इसके लिए हम लोगों ने क्लोरोप्लास्ट नाम का सेल ऑर्गेनेल पढ़ा भी था कि उसमें डबल मेम्ब्रेनस होता है, उसमें ग्रेना होते हैं, थाइलोकॉइड होता है, स्ट्रोमा लेमिली होती है, ये सारी चीजें हम लोगों ने देखी थी। अब क्लोरोफिल सनलाइट को ट्रैप करता है, तो आपको क्या लगता है कि सनलाइट मान लो हंड्रेड परसेंट लाइट फेंकती है तो क्या वो हंड्रेड परसेंट एब्जॉर्ब करता है? नो। एक आपने पी ए आर का कॉन्सेप्ट सुना होगा, फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन। क्या कॉन्सेप्ट है? P A R, photosynthetically active radiation. उसके अंदर क्या होता है फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन के अंदर कि जैसे हंड्रेड परसेंट सनलाइट है, उसके हंड्रेड परसेंट में से मान लो फिफ्टी परसेंट किसी प्लांट पे गिरी है, लीफ ने उसको ट्रैप किया है, क्लोरोफिल ने उसको ट्रैप किया है, तो जो फिफ्टी परसेंट आपके प्लांट की लीफ पे गिरी है उसके अंदर से भी सिर्फ two to ten percent sunlight trap की जाती है क्लोरोफिल द्वारा, और उसी सनलाइट से आपके फोटोसिंथेसिस का प्रोसीजर कैरी ऑन होता है।
ठीक है, ये कॉन्सेप्ट आपकी बुक में नहीं लिखा हुआ है, ये सिर्फ मैं आपको एक्स्ट्रा के लिए बता रही हूँ। टू परसेंट एक्स्ट्रा हम लोग देखते ही हैं। तो मान लो कि हंड्रेड परसेंट इंटेंसिटी की सोलर रेडिएशन आई, उस हंड्रेड परसेंट में से इस प्लांट को फिफ्टी परसेंट मिली, इस प्लांट को फोर्टी परसेंट मिली, तो जितनी भी परसेंटेज मिलती है उसके अंदर से सिर्फ टू टू टेन परसेंट ही आपके क्लोरोफिल ट्रैप कर पाती है, इसलिए उसको फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन कहते हैं। मतलब सनलाइट की वो रेज, वो रेडिएशन जो फोटोसिंथेसिस को एक्टिव करेंगी, जो फोटोसिंथेसिस के प्रोसीजर को आगे बढ़ाएंगी या करवाएंगी। ठीक है, तो पी ए आर अब क्या है, सपोज करो आप एक रेशो ले लो कि टेन परसेंट एनर्जी आपकी यूटिलाइज हुई है, क्लोरोफिल ने टेन परसेंट रेज को क्या किया है, ट्रैप किया है, और उन्होंने फूड को मैन्युफैक्चर किया और एनर्जी बनी। अब वो जितनी भी एनर्जी बनी है, मान लो नाइंटी परसेंट एनर्जी बनी, नाइंटी परसेंट फूड बना उस टेन परसेंट सनलाइट को ट्रैप करने के बाद, तो नाइंटी परसेंट में से टेन परसेंट अब हर्बीवोर्स को चले जाएंगे। हर्बीवोर्स में मान लो सिक्सटी परसेंट एनर्जी को उन्होंने गेन किया, तो सिक्सटी का टेन परसेंट कार्निवोर्स में चले जाएंगे और उसका टेन परसेंट आगे चले जाएंगे। तो ग्रीन प्लांट से अगर आप स्टार्टिंग करो और टिल लास्ट के कंज्यूमर पे जाओ, तो देखना कि एनर्जी का जो अटेनमेंट है, जो एनर्जी का गेनिंग है, वो दिन ब दिन क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा, बढ़ेगा नहीं। नाइंटी का टेन परसेंट गया, सिक्सटी का टेन परसेंट गया, फिफ्टी का टेन परसेंट गया। तो जो एनर्जी प्रोड्यूसर्स प्रोड्यूस कर रहे हैं वो उस हिसाब से आगे ट्रॉफिक लेवल्स पे ट्रांसफर नहीं कर पा रहे हैं। ये आपके इस एनर्जी फ्लो का पूरा कॉन्सेप्ट है। और एक साइंटिस्ट है लिंडमैन, उन्होंने ये डिस्कवर किया था कि हर ट्रॉफिक लेवल में टेन परसेंट का ट्रांसफर होता है एनर्जी का। मतलब एक ट्रॉफिक लेवल है, उसके अंदर जो एनर्जी उसका टेन परसेंट आगे जाएगा, उसका टेन परसेंट आगे जाता जाएगा। तो ये ten percent law of energy flow है जो कि लिंडमैन नाम के साइंटिस्ट ने दिया था। तो इसका नाम क्या पड़ा, ten percent Lindeman energy flow. ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसको अपन लोग आगे बढ़ाते हैं, इसको लिखना स्टार्ट करते हैं। एनर्जी फ्लो क्या करेंगे, हेयर ये मैं थोड़ा लिखा चुकी थी, अगर पहले आप लिख चुके हैं तो no need to write this line again. Here flow of energy occurs from one organism to the another within the ecosystem within the ecosystem. Here to flow या to pass on the energy, here to pass on the energy we require organism at each and every level, each and every level. अब एनर्जी फ्लो को अगर हम और ज़्यादा तरीके से देखें तो हर ऑर्गेनिज्म एक लेवल शो करता है और उस हर लेवल को क्या बोलते हैं, ट्रॉफिक लेवल। ठीक है, ईच ऑर्गेनिज्म डिपिक्ट और represent, depict और represent, each organism depict or represent a particular trophic level. ठीक है, अब किस तरीके से होगा? Energy flow from one trophic level to the another trophic level. Energy flow from one trophic level to the another trophic level. ठीक है, अब क्या है, here we discuss the various trophic levels. ठीक है, उससे पहले मैं आपको बॉक्स में थोड़ा सा पी ए आर का कॉन्सेप्ट बता देती हूँ। Photosynthetically active radiation, photosynthetically active radiation. इसमें क्या होता है कि as green plants able to manufacture, या इस तरीके से तो इतना लिखने की भी जरूरत नहीं है, as green plants manufacture food, their own food, as green plants manufacture their own food by trapping sunlight, by trapping sunlight, by trapping sunlight, by trapping sunlight. तो हम लोग इसको ऐसे कंसिडर कर सकते हैं कि out of hundred percent sunlight, suppose करो प्लांट रिसीविंग फिफ्टी परसेंट, तो उस फिफ्टी परसेंट में भी जो सनलाइट क्लोरोफिल द्वारा ट्रैप होके फोटोसिंथेसिस कराएगी वो सिर्फ दो से दस परसेंट होगी। उस दो से दस परसेंट से आप फूड को मैन्युफैक्चर करोगे जिसको आप पी ए आर बोलोगे, ठीक है। Plant receiving fifty percent, plant chlorophyll traps chlorophyll traps two to ten percent of sunlight. चूंकि ये सनलाइट ट्रैप वाली फोटोसिंथेसिस कराएगी तो फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन, तो chlorophyll trap two to ten percent of sunlight जो कि क्या है, पी ए आर है, ठीक है students. Should I rub it, should I rub this portion?
ठीक है स्टूडेंट्स, ये हो गया। अब इस टू टू टेन परसेंट है फोटोसिंथेसिस होगा और जो भी एनर्जी बनेगी अब उसका टेन परसेंट आगे चल के एनर्जी फ्लो में ट्रांसफर होता जाएगा। मतलब हर ट्रॉफिक लेवल से टेन परसेंट आगे जाएगा दूसरे ट्रॉफिक लेवल में, फिर फर्दर जाता जाएगा। तो जैसे जैसे आप ट्रॉफिक लेवल पे आगे बढ़ते जाओगे, एनर्जी का जो फ्लो है, जो एनर्जी का परसेंटेज है वो दिन ब दिन क्या हो रहा है, तो वो इक्वलाइज ही, लेकिन जितनी ग्रीन प्लांट्स के पास है उतनी लास्ट लेवल ऑफ कंज्यूमर्स को नहीं मिलेगी। ठीक है, अब देखो हम लोग किसकी बात कर रहे थे, अब हम लोग कुछ कुछ ट्रॉफिक लेवल्स की बात करते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ट्रॉफिक लेवल्स, ट्रॉफिक लेवल्स मतलब each level represent an organism, और हर ऑर्गेनिज्म का अपना एक पर्टिकुलर रोल है Ecosystem में। So here organism represent trophic level, here organism represent trophic level. Each organism has its particular role, has its particular role in an ecosystem. ठीक है बच्चों, should I rub this portion? Should I rub it? अब इन लेवल्स के क्या है, हर ट्रॉफिक लेवल का अपने रोल के हिसाब से, अपने सिग्निफिकेंस के हिसाब से क्या है, नाम है। तो हम लोग देख लेते हैं वेरियस, थोड़ा इसको सही कर लो स्टूडेंट्स, वेरियस ट्रॉफिक लेवल्स। अपन इसको थोड़ा सा आर्ट फॉर्म में लिखेंगे। देखो पहला जो लेवल है ट्रॉफिक लेवल का, स्टार्ट किससे होगा एनर्जी फ्लो होना? ऑब्वियसली एनवायरनमेंट में ग्रीन प्लांट्स हैं जो अपना खाना खुद बनाते हैं, उनसे एनर्जी का फ्लो क्या होता है, स्टार्ट होता है। तो पहले आएंगे आपके प्रोड्यूसर्स, ठीक है, पहले क्या आएंगे आपके प्रोड्यूसर्स, दूसरे क्या आएंगे आपके कंज्यूमर्स। उन कंज्यूमर्स में आप किन किन को काउंट करते हो? हर्बीवोर्स, हर्बीवोर्स और कार्निवोर्स। अब कार्निवोर्स में भी क्या है, दो तरीके के कार्निवोर्स आते हैं, primary carnivores, secondary carnivores, primary carnivores, secondary carnivores. ठीक है, क्या लिखूंगी मैं? ठीक है, अब देखो, अब आप ये तो मैंने क्या है मोटी मोटी जो पहले आपको बात लिखाई थी वो लिखाई है, इसमें जो लेवल है वो कैसे आप डिसाइड करोगे? अगर ये प्रोड्यूसर्स हैं तो क्या आप इन्हें टॉप प्रोड्यूसर्स बोलोगे या फिर आप इन्हें प्राइमरी प्रोड्यूसर्स कहोगे? मैं बहुत तरीके से आपको ये बात समझा रही हूँ। NEET में इजी सा क्वेश्चन आता है पर टर्मिनोलॉजी चेंज कर देते तो कभी कभार बच्चों से गलत हो जाता है, तो आप हर टर्मिनोलॉजी को ध्यान से देखो। देखो प्रोड्यूसर्स अगर टॉप प्रोड्यूसर्स हैं या प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं तो वो ग्रीन प्लांट्स होंगे, वो ग्रीन प्लांट्स होंगे ना। और अगर आप कंज्यूमर्स के बारे में बात कर रहे हो, कंज्यूमर्स मतलब वही हर्बीवोर्स और कार्निवोर्स, तो हर्बीवोर्स में मतलब जैसे गोट हो गई, ठीक है, आपका काउ हो गया, ग्रास हॉपर हो गया, रैबिट हो गया, ठीक है, ये बात हो गई। अब कार्निवोर्स, हर्बीवोर्स पे आएंगे कार्निवोर्स। कार्निवोर्स में भी एक तो होते हैं आपके primary carnivores, secondary carnivores. Primary carnivores में जैसे आए आपके जैकॉल, बिग बर्ड, हॉक मान लो। और सेकेंडरी कार्निवोर्स में क्या आएंगे, जैसे टाइगर हो गया, लॉयन हो गया, ठीक है, लियोपर्ड हो गया, और भी completely dependent flesh eating animals. To अब ये हो गया, ठीक है ना। अब इसको आप ऐसे आगे कैसे शो करोगे, टॉप प्रोड्यूसर्स के बाद आते हैं आपके कंज्यूमर्स, और कंज्यूमर्स को आप वेरियस लेवल से शो कर सकते हो। आप बोल सकते हो primary consumers, secondary consumers, tertiary consumers और क्वाटरनरी कंज्यूमर। ठीक है, primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer और क्वाटरनरी कंज्यूमर्स।